Hello everyone, welcome to our channel, this is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी कक्षा चार व पाँच के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई हूँ Prayas to bridge remediation workbook subject English की, जिसमें हमने मिडलाइन असेसमेंट तक कंप्लीट सॉल्यूशन देख लिया था। अगर आपने किसी कारणवश कोई भी वीडियो मिस कर दिया है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट से जाकर के चेकआउट कर सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी होती है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर हम कंटिन्यू करेंगे Worksheet 56 से। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले Worksheet 56 में क्वेश्चन है, observe the picture and write the name of activity given in the box. आपको कुछ वर्ड्स गिवन है देखिए, और पिक्चर्स भी गिवन है, तो आपको इन वर्ड में से चूज करना है कि वो पिक्चर किस एक्टिविटी की है। देखिए यहाँ पर बच्चा उठ रहा है, तो उठते हुए है तो यहाँ पर लिख देंगे वेकअप यानी उठना। बच्चा रेडी हो रहा है स्कूल के लिए, तो यहाँ हो जाएगा रेडी फॉर स्कूल। बच्चे स्कूल जा रहे हैं तो यहाँ हो जाएगा गो टू स्कूल। लंच कर रहा है बेबी तो यहाँ पर हो जाएगा है लंच। गो टू प्ले, बच्चे खेल रहे हैं तो क्या लिखेंगे, गो टू प्ले। और सोने की तैयारी हो रही है यहाँ पर, तो यहाँ लिख देंगे गो टू बेड। तो ये था Worksheet 56 का सॉल्यूशन। अब हम देखेंगे Worksheet 57। Look at the picture carefully and write the name of the game. आपको गेम्स को केयरफुली देखना है और इनके नेम बताने हैं। सबसे पहले सभी बच्चों का फेवरेट होता है ये क्रिकेट है। क्रिकेट की पिक्चर दिख रही है आपको, एक बैटमैन दिख रहा है और एक दिख रहा है फील्डर। तो यहाँ पर हो जाएगा क्रिकेट। ये कौन सा गेम है, क्रिकेट। नेक्स्ट है, बच्चे बैठे हैं और एक जना भाग रहा है, दूसरा उसको पकड़ रहा है। ये कौन सा गेम है, खो खो, जो स्कूल में सबसे ज़्यादा खेला जाता है। नेक्स्ट है, एक दूसरे को पकड़ रहे हैं, ये क्या है, कबड्डी। ठीक है, कौन सा खेल है ये, कबड्डी। नेक्स्ट है वॉलीबॉल और नेक्स्ट पिक्चर है चेस। तो ये था Worksheet 57 का सॉल्यूशन। अब हम देखेंगे Worksheet 58, जिसमें क्वेश्चन है fill in the blanks with the words given in the box. आपको फिल करना है ब्लैंक्स को दिए गए वर्ड्स से, जो कि है over, into, in, after, under, जो कि है प्रीपोजिशन। ओवर का अर्थ होता है जब आप कोई चीज़, अ, टच करती हुई नहीं होती किसी सरफेस को, ऊपर की ओर होती है, लटकी हुई रहती है, तो ओवर का यूज़ करते हैं। इनटू का यूज़ करते हैं बाहर से अंदर, अंदर से बाहर की क्रिया के लिए। इन का अर्थ होता है के अंदर, आफ्टर के यू-, अ, यूज़ करते हैं हम के पीछे या के बाद के लिए, और अंडर का यूज़ करते हैं के नीचे के लिए। अगर आपको अर्थ याद है तो आप जो दिए गए ब्लैंक्स हैं उनमें अच्छे से केयरफुली भर सकते हैं इन सभी ब्लैंक्स को। The boys are blank the class. Boys कहाँ पर है, क्लास के अंदर, तो यहाँ हो जाएगा in the class. The horse is jumped blank the wall. अब हॉर्स ने जंप किया वॉल के ऊपर से, टच करते हुए तो जंप नहीं करेगा, तो यहाँ हो जाएगा over the wall. The dog is running, किसी चीज़ के अंदर नहीं है इसलिए ओवर का यूज़ करा है। ठीक है, वॉल के ऊपर से जंप किया हॉर्स ने। अगर रिवर होता या वेल होता तो यूज़ करते इनटू का।
The dog is running the cat, अब कैट के पीछे भागेगा डॉग, तो यहाँ यूज हो जाएगा after the cat. Radha is putting her books blank her bag, अब राधा बुक्स को रख रही है बाहर से अंदर अपने बैग में, तो यहाँ हो जाएगा into her bag. The dog is sitting blank the car, car के नीचे बैठा है तो यहाँ हो जाएगा under the car. Fill in the blanks with suitable preposition, यहाँ भी आपको इन्हीं प्रीपोजिशन का यूज़ करते हुए फिल करना है, अ, सेंटेंसेस को। यहाँ पर, अ, अलग भी आपको मिलेगा प्रीपोजिशन। देखिए the cat jump blank the river, cat ने जंप किया रिवर के अंदर, बाहर से अंदर, तो यहाँ हो जाएगा into the river. Meena is sitting blank the bed, अब बेड के ऊपर बैठेगी ना, तो के ऊपर के लिए हो जाएगा on the bed. She is sleeping blank a tree, अब वह सो रही है ट्री के नीचे, तो यहाँ हो जाएगा under the, under a tree. Beena is standing blank the bus stop, bus stop के ऊपर तो खड़े नहीं रह सकते हैं, बस स्टॉप पर खड़े हो सकते हैं, तो यहाँ पर पर के लिए हो जाएगा यूज एट का। At the gate, at the door, at the bus stop, इस तरह से यूज होता है एट द शॉप, ठीक है। तो एट के साथ में जो जो यूज होते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया है। मंडे कम्स ब्लैंक संडे, अब संडे के बाद आता है मंडे, तो यहाँ लिख देंगे आफ्टर संडे। तो ये होता है वर्कशीट 58 का सॉल्यूशन डन। अब देखेंगे वर्कशीट 59, जिसमें क्वेश्चन है make sentence by using words given in the box. आपको बॉक्स में कुछ वर्ड्स गिवन हैं, इन वर्ड्स से आपको सेंटेंस बनाना है। जैसे बना रखा है यहाँ पर पॉन्ड से, दिस इज अ पॉन्ड, यह एक तालाब है, तो यहाँ लिख देंगे दिस इज अ काउ, यह एक गाय है। दिस इज अ गर्ल, यह एक लड़की है। This is a story book, यह एक स्टोरी बुक है। दिस इज अ जार, यह एक जार है। दिस इज अ की, यह एक चाबी है। दिस इज अ बर्ड, यह एक पक्षी है। दिस इज अ बॉक्स, यह एक बॉक्स है। तो इस तरह से हमने बना दिया है यहाँ पर सेंटेंसेस को दिए गए वर्ड से। ये होता है वर्कशीट 59 का सॉल्यूशन डन। अब देखेंगे वर्कशीट 60, जिसमें क्वेश्चन है write the name of number member of your family. आपको मेंबर्स जो है आपके फैमिली मेंबर्स उनके नेम लिखने हैं। जैसे father name, my grandfather name, आपके दादाजी का नाम Ramlal, my grandmother's name, grandmother का name Gopi, my father's name, father का नेम लिख देना है Ramesh, my mother's name is Vimla. आपकी जो mother, father, grandfather, grandmother है उनके आपको यहाँ पर नाम लिखने हैं। My sister name is Veena, my brother name is Vimal, my father's nephew, मेरे पापा के जो नेफ्यू हैं उनका नाम क्या है Bittu. My uncle's name is Prakash, my aunt's name is Pratima, my cousin's name is Golu, my mother's sister in law name is Sarita. Sister in law ननद मतलब, अ, पापा की बहन, ठीक है, वो सिस्टर इन लॉ लगेगी आपकी मदर की। माय फादर्स नाइस भतीजा या भांजी या भांजा, नाइसेस नेम इज सुनीता, भतीजी, ठीक है, नाइसी है यहाँ पर, यहाँ हो जाएगा भतीजी या भांजी, तो सुनीता लिख देंगे। इस तरह से डन होता है ये वर्कशीट 60 का सॉल्यूशन।
अब देखेंगे Assessment नंबर 8 का सॉल्यूशन। तो पिछले अगर वर्कशीट्स आपने केयरफुली देखी हैं तो इस असेसमेंट का सॉल्यूशन आप फटाफट से कर पाएंगे। जहाँ पर क्वेश्चन फर्स्ट है fill in the blanks with suitable preposition. आपको सूटेबल प्रीपोजिशन से फिल करना है ब्लैंक्स को। She came running blank the hall. अब यहाँ पर हॉल में रन कर रही है, भागते हुए वो आई हॉल के अंदर, तो बाहर से अंदर आ रही है तो यहाँ हो जाएगा into, into the hall. The cat jumped the wall. अब वॉल के ऊपर से जंप किया है तो यहाँ हो जाएगा टच करते हुए नहीं है, ओवर का यूज़ हो जाएगा। I am sitting on the bench, bench पर बैठी हूँ तो यहाँ पर बैठ रही हूँ तो यहाँ पर हो जाएगा ऑन का, टच करते हुए तो ऑन का। She is in the classroom, वह एक क्लासरूम में है। The police is running blank the thief. अब पुलिस पीछे भागेगी चोर के तो यहाँ हो जाएगा आफ्टर दी थीफ। सेकंड है write any three name of game या स्पोर्ट। आपको गेम और स्पोर्ट्स के, अ, कोई भी तीन नेम लिखने हैं, जैसे यहाँ लिख देंगे क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी। आप खो खो लिख सकते हैं, चेस लिख सकते हैं, ठीक है। Make sentence using the word given in the box. आपको बॉक्स में कुछ वर्ड्स गिवन हैं, इनसे सेंटेंस बनाने हैं। जैसे बना देंगे this is a chair, these are cars, this is a bus, these are dolls. बहुवचन के साथ में हो जाएगा दीज का यूज प्लूरल के साथ। This is a fridge. Fourth है write the name of your family member and their relation with you. आपको फैमिली मेंबर, अ, मेंबर के नेम लिखने हैं और उनसे रिलेशन क्या है वो लिखना है। जैसे रोहन मेरे फादर का नेम है, सीमा मदर का नेम है, राम ब्रदर का नेम है। Look at the picture and write the name of activity from the given box. आपको पिक्चर्स को देखना है और बॉक्स में जो वर्ड्स दे रखे हैं, जो एक्टिविटीज़ के नेम दे रखे हैं, आपको लिखना है उन पिक्चर से मैच करते हुए। तो यहाँ पर देखिए बच्चा उठ रहा है तो यहाँ लिख देंगे गेट अप यानी उठना। यहाँ बच्चा तैयार हो रहा है स्कूल के लिए तो यहाँ हो जाएगा रेडी फॉर स्कूल। यहाँ बच्चे जा रहे हैं स्कूल तो यहाँ हो जाएगा गो टू स्कूल। यहाँ बच्चा खाना खा रहा है तो यहाँ हो जाएगा हैव लंच। तो इस तरह से डन होता है Assessment नंबर 8 का सॉल्यूशन। उम्मीद है सभी वर्कशीट्स के आपको अच्छे से सॉल्यूशन समझ आए होंगे। तो इस वीडियो में हमने देखा Assessment नंबर 8, Worksheet 60, Worksheet 59, Worksheet 58, Worksheet 57, Worksheet 56 का सॉल्यूशन। इसी के साथ और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हम आपकी कक्षा के रिलेट देखते रहेंगे और भी इंपॉर्टेंट वर्कशीट्स देखते रहेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।